तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। सारे नए राम राम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे फ्रेंड्स। तो चलते हैं, बनाते हैं आज आलू गोभी की सब्ज़ी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो फ्रेंड्स, सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे तेल ले लिया सरसों का चार बड़े चम्मच से, और उसके बाद हम तेल को बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे गोभी। गोभी हमने आधा किलो लिया था सब्ज़ी बनाने के लिए, बिल्कुल फ्रेश गोभी। तो यहाँ पे हम गोभी को इस तरह से चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं। गोभी को हम बिल्कुल हाई फ्लेम पे करेंगे फ्राई, मीडियम फ्लेम पे नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी गोभी जो है सॉफ्ट हो जाएगी, करारी नहीं होगी। तो इस तरह से हम गोभी को फ्राई कर लिए हैं। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। फ्रेंड्स, आप इस तरह से सब्जी बनाएंगे ना, पहले गोभी को फ्राई करके, तो बहुत ही बढ़िया गोभी में खुशबू आती है और बहुत अच्छा सब्जी बनके तैयार होता है। तो इस तरह से हम गोभी को निकाल लेते हैं और यहाँ पे हम आलू को भी फ्राई कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने आलू को भी, सारे आलू को हमने डाल दिया है। आलू भी हमने आधा किलो के लगभग लिया था। तो यहाँ पे हम आलू को भी फ्राई कर लिए हैं। आलू भी हम बिल्कुल हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आलू हमारे बिल्कुल ऊपर से करारे और अंदर से सॉफ्ट हैं। तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। अब इस तरह से सब्जी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है फ्रेंड्स। अब बचे हुए तेल में हम यहाँ पे डाल देते हैं जीरा। जीरा हमारा थोड़ा सा फ्राई होगा, उसके बाद हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। उसके बाद हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज कटी हुई बारीक, और इस तड़के को भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन। उसके बाद हम ले लेते हैं मसाले। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम डालेंगे हल्दी पाउडर, उसके बाद हम डालेंगे गरम मसाले जिसमें कि धनिया पाउडर भी मिक्स है, और यहाँ पे हम डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे लाल मिर्ची आधा चम्मच, आमचूर पाउडर आधा चम्मच। उसके बाद हम मसालों को दो से तीन सेकंड तक इन्हों फ्राई इस तरह से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे आधा कप पानी डाल देते हैं, जिससे कि हमारे मसाले जले नहीं और अच्छी तरह से पक जाएं। तो इस तरह से हम चलाते हुए इसको ढक देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम मसाले पका लेंगे पाँच से सात मिनट तक बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारे मसाले बिल्कुल पक चुके हैं, मसाले तेल ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं टमाटर, दो मीडियम साइज़ के मैंने काट लिया था। और टमाटर को इस तरह से चलाते हुए हम यहाँ पे नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद हम ढक्कन लगा के पका लेते हैं।
तो इस तरह से हमने मसाले को पका लिया है। तो हमारे टमाटर बिल्कुल पक चुके हैं। तब यहाँ पे हम डाल देंगे सब्जी जो कि हमने फ्राई कर लिया पहले से। तो इस तरह से हमने सब्जियों को डाल के और आठ से दस मिनट तक बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हम पका लेंगे, क्योंकि सब्जी हमारी आधे से ज़्यादा पक चुकी है। बस हमें मसालों में एक बढ़िया सा टेस्ट ले आने के लिए हम दस मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम डाल देते हैं आधा कप पानी। पानी मैं तरी वाली सब्ज़ी यहाँ पे नहीं बना रही हूँ, तो आप तरी वाली बना रहे हैं तो आप थोड़ा अपने हिसाब से पानी डालें इसमें। तो यहाँ पे हम सूखी सब्ज़ी बनाएंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल पक के तैयार है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि गोभी हमारी बिल्कुल पक चुकी है, आलू भी पक चुका है। तो फाइनली हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। तो हम यहाँ पे गैस को कर देते हैं ऑफ और हमारी सब्ज़ी को हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल खिली खिली बन के तैयार है। यहाँ पे हम डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया। तो फ्रेंड्स हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार है। आप इसको पूरी पराठे चावल के साथ खाएं, दाल चावल के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने बनाया फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं इसमें ऐड किया है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन की घंटी ज़रूर बजाएं, जिससे कि हमारी सारी वीडियो सबसे पहले आप देख पाएँ। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Bye bye.